हेलो स्टूडेंट, आपका स्वागत है इस क्लास में। हम लोग आज क्या पढ़ने वाले हैं, तो हम लोग आज बहुविकल्पी प्रश्न पढ़ेंगे इस चैप्टर का, ठीक है। इस चैप्टर का हमारा नाम क्या है, तो jiv और समष्टियाँ हैं। और इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का मतलब इसके बहुविकल्पी प्रश्न, ठीक है। तो हम लोग इस क्लास में पढ़ेंगे क्या, बहुविकल्पी प्रश्न पढ़ने वाले हैं, ठीक है बच्चों। क्या पढ़ेंगे हम लोग इस क्लास में पढ़ने वाले बहुविकल्पी प्रश्न, सभी jiv और samashti, इसके जितने भी इंपॉर्टेंट चैप्टर तुम्हारा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुविकल्पी का, वो सब क्या करेंगे हम लोग इसी क्लास में पढ़ने वाले हैं। और हाँ, अगर क्लास को और भी अच्छे से डिटेल में पढ़ना है तो तुम लोग वहाँ पे ऐप पे भी ज्वाइन कर सकते हो या फिर Call करके वहाँ से पूछ सकते हो कि कैसे ज्वाइन करना, क्या करना। वहाँ पे तुम्हारे डाउट क्लासेस, तुम्हारे प्रीवियस ईयर के पेपर सब कुछ सॉल्व कराए जाते हैं, वीकली टेस्ट भी लिया जाता है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है। क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, देखते हैं। अच्छा, बा, एक बात इसमें बता दूं, अगर इस चैप्टर की बात करें, इस चैप्टर में जितने भी तुम्हारे प्लांट्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, या तो बोल सकते हैं किसी की जाति, ठीक है। इसमें जब jiv और समष्टियाँ की बात किया गया है, मतलब कोई भी जीव क्या होता है, उसकी पारिस्थितिक तंत्र कैसा है, कैसा उसका वातावरण है, कैसा इन्वायरमेंट है, ठीक है, उसमें कैसे वो सरवाइव कर रहा है, कैसे उसकी परिस्थितियां हैं, कैसा उसका वातावरण चाहिए किसी भी एक प्लांट हो या फिर किसी जीव को डेवलपमेंट करने के लिए, अपना ग्रोथ करने के लिए, उस इसी चीज के बारे में क्या करना है, इस चैप्टर में पढ़ना है अच्छे से, ठीक है। तो हम लोग लेकिन इस क्लास में देखने वाले बहुविकल्पी प्रश्न, तो हम देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। ओके, दिखा पहला क्वेश्चन। देखो हमारा पहला क्वेश्चन दे रखा है, दिया है कि जो मांस होता है, मतलब जो कवक की तरह होता है, नहीं देखा होगा, काई सबने देखा होगा, उसकी जो मोटी परत की तरह वो जो मांस का पौधा होता है, सूक्ष्म वातावरण मतलब जो सूखा वातावरण हमारा होता है, ड्राई वातावरण में अपना, ठीक है, अपना जीवन चक्र जो पूर्ण नहीं कर सकता है, ठीक है, वो क्या करता है, उसको पानी की जरूरत होती है। लेकिन इसमें क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि वह जो सूखा वातावरण हो, मतलब सूक्ष्म वातावरण हो, तो अपना जीवन चक्र क्या करता है, पूरा नहीं कर पाता है, नहीं कर सकता है, क्यों नहीं कर सकता है, ठीक है। इसमें चार ऑप्शन दिया गया है। पहला ऑप्शन है कि पानी की कमी के कारण, दूसरा है बाह्य निषेचन के कारण, तीसरा है तुम्हारा ऑप्शन बच्चों दे रखा है पानी की अधिकता के कारण। अब देखो ड्राई दिया है, सूक्ष्म दिया तो पानी की अधिकता तो होगी नहीं, नॉर्मल भाषा इसमें, ठीक है। इसमें से कोई नहीं, तो बताओ इसका क्या आंसर है। मैंने अभी बताया कि इसमें जो मांस का पौधा होता है उसको पानी की जरूरत होती है, ठीक है। तो बताओ इसका पहला ऑप्शन क्या करेक्ट होगा? सबका सही है, सब लोग अपना करो, ऐसा नहीं कि बस मैं ही करती रहूं, तुम लोग बस आराम से वहां पे बैठे रहो, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि तुम लोग भी साथ साथ में क्वेश्चन करते रहो, ठीक है। और जिसका जो ऑप्शन है उसका कमेंट में भी हाँ इसका क्वेश्चन का ये ऑप्शन है और उसे साथ में मिलाया करो, हाँ ये सही है, ठीक है। तो अकेले करने से नहीं होगा। इसका ऑप्शन नंबर कितने लोग का सही है बताओ, इसका ऑप्शन नंबर क्या दे रखा है, पानी की कमी के कारण। देखो अगर एक बार सिर्फ क्वेश्चन अगर ध्यान से पढ़ोगे और ऑप्शन पढ़ोगे तो अपने आप इसमें समझ में आ जाता है कि इसमें क्या आंसर होगा क्या नहीं, ठीक है। बहुत ज्यादा इसमें रटने या फिर जरूरत तुमको याद करने की कोई जरूरत नहीं है कि हाँ ये ऑप्शन वाला दे रखा है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा या फिर क्या नहीं होगा, अगर क्वेश्चन पता है, समझ में आ रहा है कि क्वेश्चन तुम्हारा क्या दे रखा है, अगर ऑप्शन समझ में आ रहा है कि ऑप्शन का मतलब क्या है, कि ऑप्शन ये है, इसका हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है, ठीक है, दोनों पे विचार करना कि क्वेश्चन ये दिया हुआ है, अगर ये ऑप्शन हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है। या तो मैथ तो दिया नहीं कि मैथ का तुम्हारा एक फॉर्मूला दे दिया है, चार ऑप्शन दे रखा है, जो करेक्ट होगा वही होगा, नहीं, तुम्हारा ये बायो का है तो तुम्हारे इस पर थोड़े विचार कर सकते हो, आंसर करेक्ट तुम्हारा हो जाएगा, ठीक है, अगर थोड़ी भी उसके बारे में, बारे में अगर नॉलेज है तो। ओके, अब देखते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन क्या है, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। देखो दे रखा है मरुद्भिद, ठीक है, मरुद्भिद अनुकूलन का वाद, जो उदाहरण है कौन सा है, ठीक है, चार ऑप्शन तुम्हारा दिया है। मरुद्भिद, मरुद्भिद होता क्या है, तो जो तुम्हारा मरुस्थली होता है, ठीक है, जो तुम्हारा बालुई क्षेत्र होता है, एक तरह से बोल सकते हैं, जो तुम्हारे रेतीली क्षेत्र होते हैं उसको बोले मरुद्भिद अनुकूलन का उदाहरण कौन सा है इसमें, तो इसमें चार ऑप्शन दे रखा है, ठीक है। तो मरुद्भिद का एक नॉर्मल सा मतलब समझे तो जहाँ पानी की कमी होती है, पानी बहुत कम मात्रा में पाया जाता है, वहां पे कौन से पादप उग सकते हैं उग हमेशा, ठीक है। तो बताओ इसमें से कौन सा हो जाए, क्या तुम्हारा गुलाब वहां पे अच्छे से सर्वाइव कर पाएगा, तुम्हारा मांस अच्छे से, अभी जैसे इसके पहले वाले क्वेश्चन में हम लोगों ने पढ़ा कि जो मांस आता है उसके लिए क्या होती है, पानी की जरूरत होती है, ठीक है, उसको पानी की जरूरत की आवश्यकता पड़ती है और झीनिया को भी पड़ती है, गुलाब को भी पड़ती है। लेकिन नागफनी क्या होता है, उसकी पूरी पत्तियों पे कांटे होते, ठीक है, उसकी जो पत्तियां होती है वो कांटे के रूप में रूपांतरित हो जाती हैं, ठीक है। नागफनी का पौधा सबने देखा होगा, प्रॉपर बताओ, नागफनी का जो पौधा है सबने देखा होगा, तो उसकी जो पत्तियां होती है, तुम लोग सोचोगे जो उसका जो थैलसनुमा होता है, ठीक है, ये सोचोगे ये दो होते हैं, ऐसे होती है तुम्हारी नागफनी ना, ये नहीं सॉरी, हाँ ऐसे होती है तुम्हारी नागफनी, और यहाँ से भी तुम लोग सोचोगे ये जो तुम्हारी चौड़ा वाला भाग होता है वही तुम्हारी नागफनी है, ठीक है, तो वो नागफनी नहीं हो, वो नागफनी की पत्ती नहीं होती, ठीक है, इसके ऊपर जो कांटे निकले होते हैं ना वो तुम्हारी होती है पत्तियां, इसकी नागफनी जो कैटस होता है उसकी होती है पत्तियां वो, ठीक है, वो क्या करती है कांटों के रूप में रूपांतरित हो जाती है। और क्यों रूपांतरित होती हैं, तो वो क्या करती है बहुत ज्यादा वाष्पोत्सर्जन की क्रिया ना कर पाए, ऐसा नहीं कि नॉर्मल पत्ती की तरह होगा, ठीक है, अगर मान लो सपोज जैसे पत्तियां होती है, अगर वैसे भी नागफनी की पत्तियां हो और उसको रेगिस्तान में पाया जाए तो क्या वो सर्वाइव कर पाएगी? एक तो वहां पे पानी की कमी है, पूरी मिट्टी की जगह बालू पाया जा रहा है, ठीक है, तो क्या उसको पानी चाहिए ना, पानी चाहिए, लेकिन क्या वहां पे धूप भी बहुत अच्छी खासी निकल रही है, बहुत ज्यादा उसका हाई टेम्परेचर है, तो उसमें ऐसी पत्तियां जो नॉर्मल पत्तियां ये सब होती हैं तो क्या वो सब सूख जाएंगी, पेड़ सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए क्या हो कि पानी का कम वाष्पोत्सर्जन हो और पानी कम उसमें आवश्यकता हो, इसलिए उसकी जो पत्तियां होती बच्चों वो क्या करती हैं, कांटों के रूप में रूपांतरित होती है। इसका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा बताओ, अब तो बता सकते हो, मैंने इतना उसके बारे में डिटेल में बता दिया, ठीक है। इसकी क्या हो जाएगी आंसर की बात करें तो नागफनी हो जाएगी, ठीक है। आंसर की बात करें तो इसका क्या हो जाएगा बच्चों, नागफनी। क्लियर इतना क्वेश्चन बताओ, यहां तक क्लियर। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है।
देखो, दे रखा है कि पौधे क्या होते हैं जो जलीय वातावरण में नहीं पाए जाते हैं। जलीय वातावरण में क्या होता है कि जो जल में, जो पानी में पाए जाते हैं उसको बोलते हैं हम लोग जलीय वातावरण। और इसमें बोला है कि वे पौधे जो क्या करते हैं जलीय वातावरण में नहीं पाए जाते, मतलब जो समुद्र होता है या तो पानी बोल सकते हैं उसमें नहीं स्थित होते हैं या तो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इसमें चार ऑप्शन तुम्हारा दे रखा है, तुम्हारा हाइड्रेला दिया है, नीलम्बो दिया है, ट्रापा दिया है और बबूल दिया है। तो बताओ इसमें से कौन सा ऐसा प्लांट है जो क्या करता है जलीय वातावरण मतलब पानी में नहीं होता है, पानी में नहीं उगता है, मतलब पृथ्वी पर उगता है, जो जमीन, वैसे पृथ्वी में तो सभी उगते हैं, लेकिन बात ये कर रहा है कि कौन सा मिट्टी पर उगता है और कौन सा तुम्हारा पानी में उगता है, ठीक है। इसमें से कौन सा आंसर हो जाएगा बताओ सब लोग, क्या हो जाएगा? बबूल। बबूल सबने देखा है कि नहीं? अब ये तुम लोग मत बताना कि बबूल का पेड़ क्या होता है, ठीक है। बहुत लोग ने देखा, बहुत लोग ऐसे जैसा लगता है कि अरे वो विदेश से उतर गए, उनको कुछ के बारे में पता है। बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जिसका हम लोग के बारे में नहीं पता होता है, ठीक है, लेकिन पढ़ना पड़ता है कि हाँ ये चीजें होती है। अगर जानकारी ना रहे ना तो तुम लोग फिर कहते रह जाओ इसका पेड़ कहाँ पे, इसका पेड़ कहाँ है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो अगला क्वेश्चन हमारा क्या दे रखा है, चरम जो समुदाय होता है, ठीक है, चरम समुदाय की बात करें तो जैसे चरम समुदाय हमारा होता है तो किस क्षेत्र में पाया जाता है, इसमें तुम्हारा चार ऑप्शन दिया जाता है। संतुलित क्षेत्र होता है, ठीक, जो तुम्हारा पूरी तरह से संतुलित या फिर संक्रमण क्षेत्र बोल सकते हैं, नग्न भूमि बोल सकते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अगर बच्चों पूरे क्लासेस को अच्छे से तुमको डिटेल में पढ़ना है तो तुम लोग वहाँ पे Call कर सकते हो, या फिर तुम लोग ऐप Alpha Institute ऐप है वहां पे भी ज्वाइन कर सकते हो, तुमको सारे क्लासेस वहां पे मिल जाएंगे और सबका पीडीएफ ही और सबका नोट्स और तुम्हारे प्रीवियस ईयर पेपर, वीकली टेस्ट सब कुछ कराया जाता है, ठीक है। अब इसका आंसर बता दो, इसका आंसर क्या हो जाएगा, जो चरम, जो चरम समुदाय होता है वो किस क्षेत्र में पाया जाता है, इसमें चार ऑप्शन तुम्हारे दिए हैं, इसका आंसर क्या हो जाएगा बताओ, क्या होगा? हम्म, पहला ये वाला ऑप्शन क्या तुम्हारा हो जाएगा, संतुलित क्षेत्र, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक बताओ, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। दिखा अगला क्वेश्चन। देखो अगला क्वेश्चन हमारा दे रखा है कि निम्न में से कौन सा कीट भक्षी पौधा है। कीट भक्षी पौधे का मतलब ये पौधा होता है कि जो पौधे क्या करते हैं, वाष्पोत्सर्जन की क्रिया नहीं करते, मतलब प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं करते हैं और अपना भोजन क्या बनाते हैं, नहीं बनाते, और क्या उसको खाने के लिए बोल सकते हैं कि अब तुम लोग सोचोगे वो खाना कहाँ से मिलता है, ठीक है, सोचोगे ना कि जब वो फोटोसिंथेसिस क्रिया करते ही नहीं, अपना भोजन खुद से बनाते ही नहीं, तो ऐसे प्लांट करते क्या है, तो जो छोटे छोटे कीट मकोड़े होते हैं ना, वो फूलों पर उनके बैठते हैं और वो क्या करते हैं, उनको चूस लेते हैं और उनके जितने भी तो उनके अंदर पाया जाता है सब कुछ, विटामिन मिनरल्स जो भी नाइट्रोजन सब कुछ मिलता है, ठीक है, वो उससे क्या करते हैं, अपना सब कुछ पोषण प्रदान करते हैं। तो इसमें से बताओ ऐसे कीट भक्षी पौधे कौन होते हैं जो इसमें से कौन सा है, ठीक है। इसमें चार ऑप्शन तुम्हारा दे रखा है, ड्रोसेरा है, नेप्थीज है और हाइड्रिला है, या फिर ए और बी दोनों। बताओ इसका आंसर क्या हो जाएगा, कीट भक्षी पौधा कौन होता है।
कौन सा होता है बताओ, कमेंट करके बताओ कौन सा इसका आंसर हो, होता है। ए व बी दोनों, ठीक है, ठीक है, क्लियर यहाँ तक बताओ। कीट भक्षी पौधे का मतलब समझ में आ रहा है ना? ऐसे पौधे बच्चों क्या होते हैं, देखो पृथ्वी पर तुम्हारे बहुत सारे पौधे पाए जाते हैं, बहुत प्रकार के पौधे पाए जाते हैं। अब देखो पानी में भी पाए जाते हैं, ठीक है, तुम्हारे मिट्टी पे भी पाए जाते हैं। देखो सबका जो इन्वायरमेंट होता है, सबके दलदली क्षेत्रों में भी पाए जाते हैं और तुम्हारे ये कीट भक्षी पौधे भी पाए जाते हैं। ऐसे पौधे क्या होते हैं, जो छोटे छोटे कीट होते हैं ना, उनके फूलों पे बैठते हैं और उनको क्या करते हैं, खा जाते हैं, उनको चूस लेते हैं और क्या फिर उसको बाहर भी निकाल देते हैं, ठीक है। चलो अब देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है हमारा। देखो अगला क्वेश्चन हमारा दे रखा है कि उभयलिंगी प्राणी क्या है, ठीक है, उभयलिंगी प्राणी क्या है, ठीक है, उसमें मुर्गी दिया है, सांप दिया है, या फिर ए और बी दोनों दिया है, या फिर केचुआ दिया है, ठीक है। उभयलिंगी बात का पादप का बात कर रहा है तो इसमें से उभयलिंगी प्राणी कौन सा है बताओ, उभयलिंगी प्राणी कौन सा है, इसमें से क्या आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा, केचुआ, ठीक है, क्लियर है। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तुम्हारा क्वेश्चन दे रखा है टिड्डा क्या है, ठीक है, टिड्डा जो इंसेक्ट होता है वो क्या होता है बताओ, उत्पादक होता है, ठीक है, या तो प्राथमिक उपभोक्ता होता है, या तो ए और बी दोनों होता है, या तो इनमें से कोई नहीं होता है। देखो इसमें से दिया क्या, जो टिड्डा होता है मतलब बोल सकते हैं कि जो अपना भोजन स्वयं, ये तो टिड्डा क्या होता है, देखो जो प्लांट होता है, ठीक है, प्लांट क्या होता है उसमें वो जो तो अपना भोजन खुद से बनाता है, ठीक है, उत्पादक हो जाएगा, लेकिन जो प्राथमिक जो टिड्डा होता है क्या पेड़ों पर निर्भर रहता है, तो वो तुम्हारा क्या हो जाएगा, प्राथमिक उपभोक्ता। और किसी को देखो टिड्डा को भी खाने वाला कोई होगा, ठीक है, टिड्डा को भी क्या बहुत सारे तुम्हारे मेढक खाते हैं और बहुत सारे जो छोटे छोटे जीव होते हैं वो खाते हैं तुम्हारे टिड्डा को, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा तुम्हारे द्वितीयक उपभोक्ता हो जाएंगे। अब फिर द्वितीयक उपभोक्ता को भी कोई खाएगा तो क्या उसका तृतीयक हो जाएगा, और तृतीयक को जो खाएगा तो टॉप कंज्यूमर मतलब टॉप पे हो जाएगा, सबसे आखिरी वाला हो जाएगा। तो वही पूछ रहा है कि जो टिड्डा इसमें से क्या हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएगा, मतलब ये भोजन अपना स्वयं नहीं बनाता, ये भी क्या होता है छोटे छोटे क्या पेड़ों पौधे पे डिपेंड रहता है, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, प्राथमिक उपभोक्ता हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी बच्चों क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, प्राथमिक उपभोक्ता, ठीक है। बात क्लियर है कि प्राथमिक उपभोक्ता क्या हो जाएगा और होता क्या है, ठीक है। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट प्रश्न क्या है, ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है।
देखो दिया क्या है, जनसंख्या अधिक होने पर क्या होता है, ठीक है, जनसंख्या अधिक होने पर क्या हो जाएगा, अगर बहुत ज्यादा जनसंख्या, अगर एक परिवार में मान लो दो तीन लोग हैं, ठीक है, उसके बाद उसकी जनसंख्या अगर बहुत ज्यादा बढ़ गई, ठीक है, वहां पे दस पंद्रह लोग आ गए, तो इसमें से क्या हो सकता है, आय की कमी हो सकती है, या फिर जमीन में कमी हो सकती है, या फिर खनिज पदार्थ की कमी हो सकती है, या फिर इनमें से कम, इनमें से सभी, बताओ क्या हो जाएगा। देखो आय तो उसकी जितनी आ रही उतनी रहेगी, ठीक है, अब जमीन जितना है उतना उसमें तो कमी आएगी नहीं, इनमें से सभी हो भी नहीं सकता, लेकिन उसे खाने जो खनिज पदार्थ में क्या होगी, कमी आ सकती, ठीक है। पहले इतने में क्या थे, इतने में दो तीन खा रहे थे, दो तीन चार थे, लेकिन अभी पंद्रह बीस आ गए तो इतने में उसको क्या, ये तुम्हारे खाद्य की कमी हो जाएगी। तो जनसंख्या जो हमारा पॉपुलेशन या फिर बोल सकते हैं लोगों की संख्या बढ़ जाने पर, ठीक है, लोगों की या फिर जो मनुष्य होते हैं उनकी संख्या अगर मान लो किसी भी चीज की जनसंख्या बढ़ जाने पे क्या होता है, उसे खनिज पदार्थ की कमी हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी किसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, खनिज पदार्थ की कमी, ठीक है, यहां तक क्लियर है। ओके, अब देख लेते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा, ठीक है। देखो अगला प्रश्न क्या दे रखा है, जो पारिस्थितिक जो सिद्धांत के परिपादन करने वाले वैज्ञानिक का नाम पूछा है। इसमें चार ऑप्शन दिया, तुम्हारा एजी टैंसले दिया है, के आर स्पॉन दिया है, फिर जे डी वाटसन दिया है, और क्या दिया है, एफ एस सी क्रिक दिया है। इसमें से तुमको बताना है जो इकोसिस्टम जो हमारा पारिस्थितिक सिद्धांत को प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम क्या है, ठीक है, बताओ। इसमें से चार ऑप्शन बच्चों तुम्हारा दे रखा है, इसमें से कौन सा आंसर सही होगा, हाँ कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा बता दो। और ना अगर कोर्स को बहुत अच्छे से तुमको क्लासेस को पढ़ना है, बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ना है, तो तुम लोग वहाँ पे क्लास तुम्हारा कॉल नंबर दिया गया, तुम्हारे स्क्रीन पे क्या एक नंबर दिया गया, वहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हो कैसे ज्वाइन करना, क्या करना है। ऐसा नहीं कि वहाँ पे एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, ठीक है, वहाँ पे तुम्हारे बहुत सारे सब्जेक्ट, सब कुछ सारे, मतलब बहुत सारे कहते हो तुम्हारे सब्जेक्ट है, ठीक है, सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, तुमको उसका नोट्स पीडीएफ सब कुछ मिलेगा, तुम्हारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वहाँ पे जितने भी तुम्हारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है, सब कुछ सॉल्व वहाँ पे करा जाए। ऐसा नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन बता दिया जाएगा, नहीं, सारे सॉल्व भी कराए जाएंगे, ठीक है। अब इसका आंसर बता दो, इसका आंसर क्या होता है, किसका किसका ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट है बताओ, एजी टेंसले किसका करेक्ट है, ठीक है, क्या हो जाएगा एजी टैंसले। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं क्या है हमारा। देखो क्वेश्चन हमारा दे रखा है स्वपारिस्थितिक क्या है, ठीक है, स्वपारिस्थितिक बोल सकते हैं क्या, इसमें चार ऑप्शन तुम्हारा दे रखा है, समष्टि का पर्यावरण से संबंध दिया है, जीव का पर्यावरण से संबंध दिया है, या तो समुदाय का पर्यावरण से संबंध दिया है, या तो दिया है जीनोम का पर्यावरण से संबंध, ठीक है। अगर स्वपारिस्थितिक का मतलब समझे तो बोल सकते हैं किसी प्राणी, ठीक है, किसी प्राणी या फिर किसी जो जीव जा, जाति एवं उसके वातावरण के बीच में बोल सकते हैं पारस्परिक जो संबंध होते हैं, उसके जो अध्ययन होते हैं, जो स्टडी उसकी की जाती है, उसी को बोलते हैं स्वपारिस्थितिक, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बताओ, इसमें से इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? जीव का पर्यावरण से संबंध, ठीक है? इसका ऑप्शन नंबर बी किसका किसका सही है? बोलो। जीव का पर्यावरण से संबंध, इसका मतलब इसका डेफिनेशन भी मैंने बता दिया, ठीक है? जीव का पर्यावरण से संबंध। क्लियर है यहाँ तक? बताओ। ऑप्शन नंबर बी किसका किसका सही है? यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, अब एक, एक लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न जो है ये अंतिम प्रश्न है, ये बता दो सब लोग इसका आंसर क्या हो जाएगा। देखो दिया क्या है तो चिकनी मृदा के कणों का व्यास क्या होता है उसको कितना है, ठीक है, आप बोलोगे कि मिट्टी का भी व्यास होता है, ठीक है, ये तुम्हारा मिट्टी है जो सॉइल होता है, जो मृदा होता है, मृदा का मतलब यही होता है मिट्टी या फिर सॉइल उसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसका बता दो इसका जो व्यास होता है वो कितना का होता है, जीरो पॉइंट टू जीरो से लेकर जीरो पॉइंट टू एम एम तक होता है, या तो पॉइंट जीरो टू से लेकर two zero point two zero M M होता है, या तो पॉइंट जीरो जीरो से टू से लेकर हो जाएगा तुम्हारा पॉइंट जीरो टू एम एम हो जाएगा, या तो दिया है zero point zero zero two से भी कम, एम एम से भी कम हो जाएगा। बताओ इसका आंसर नंबर कौन सा इसका करेक्ट हो जाएगा। किसका अच्छा ऑप्शन नंबर डी आ रहा है, ऑप्शन नंबर डी किसका किसका आ रहा है वो बता दो, उसका वो आंसर सही हो जाएगा, ठीक है, वो आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। ये क्या हो जाएगा इसका, ये आंसर सही हो जाएगा जो ऑप्शन नंबर क्या डी दे रखा है। यहाँ तक सबका क्लियर है, बताओ सारा क्वेश्चन यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। अब मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में बहुत नए नए क्वेश्चन के साथ, ठीक है। लेकिन यहाँ ये जो मैंने क्वेश्चन बताया उसको अच्छे से प्रॉपर पूरे पढ़ लेना, ऐसा नहीं कि बस अपने ही पढ़ ले, ठीक है। फ्रेंड्स में भी शेयर कर दिया करो, वो सब भी पढ़ लिया करें, ठीक है। अब मिलते हैं हम लोग अगले क्लास में।